अठारह सौ रुपये की रेंज के आसपास best gigabit routers TP Link C sixty four या फिर mi 4a, इन दोनों का आज हम राउटर बैटल करेंगे और चेक करेंगे इन दोनों में से आपको कौन सा राउटर लेना चाहिए, कौन सा आपके लिए बेस्ट रहेगा, क्योंकि 1800 में गीगाबिट राउटर, ये दोनों ही राउटर कमाल के हैं। और हम इस वीडियो में लास्ट में आपको बताएंगे कि आपके लिए बेस्ट कौन सा राउटर है। सो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और डायरेक्टली चलते हैं इस वीडियो में। So let's check it out. तो इन दोनों ही राउटर्स की speed टेस्ट और अनबॉक्सिंग मैंने कर रखी है, जिसका लिंक मैंने यहाँ पर डाल दिया है, आप उसे चेकआउट कर सकते हो। बट इस वीडियो में मेनली बात करेंगे इन दोनों के सारी चीज़ों को compare करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं इन दोनों ही राउटर के डिज़ाइन से। डिज़ाइन की अगर बात करें और फर्स्ट लुक की बात करें तो Xiaomi का Mi 4a design में आगे निकल जाता है, क्योंकि इसका काफ़ी स्लीक डिज़ाइन है, काफ़ी पतला डिज़ाइन है, साथ ही साथ व्हाइट कलर में आता है तो एक अच्छा ग्लो डालता है राउटर को। बट अगर बात करें हम ports वगैरह की, तो हमें TP-Link के अंदर ports ज़्यादा देखने को मिल जाते हैं और साइज़ भी थोड़ा मिनिएचर टाइप देखने को मिलता है। TP-Link में हमें चार गीगाबिट लैन ports देखने को मिल जाते हैं और एक गीगाबिट वैन पोर्ट देखने को मिलता है, जबकि Xiaomi के राउटर में हमें केवल दो गीगाबिट लैन ports देखने को मिलते हैं और एक गीगाबिट वैन पोर्ट देखने को मिलता है। तो वहां पर एक डिसएडवांटेज हमें देखने को मिल जाती है Xiaomi के राउटर की तरफ से। बात करें एलईडी की, कि आपको नोटिफिकेशंस वगैरह जो राउटर के ऊपर होती है कि आपको पता लगे कि क्या-क्या कनेक्टेड है, क्या-क्या कनेक्टेड नहीं है, तो उसमें भी Xiaomi का राउटर पीछे रह जाता है, क्योंकि उसके अंदर हमें केवल दो लाइट्स देखने को मिलती है, जो कि एक पावर की लाइट है और सेकेंडली इंटरनेट की लाइट है। जबकि आपको TP-Link में बहुत सारी लाइट्स देखने को मिल जाती है, जैसे कि आपका लैन कनेक्टेड है या नहीं, इंटरनेट कनेक्टेड है या नहीं, 2.4 गीगाहर्ट्ज़ और 5 गीगाहर्ट्ज़ की सेपरेट लाइट्स दी गई है, तो वो काफ़ी अच्छा आपको एक यूजेबिलिटी बढ़ा देता है आपकी एक राउटर को यूज़ करते हुए। तो अब बात होगी डिज़ाइन की, अब बात कर लेते हैं यूज़र इंटरफेस की, कि अगर आप इस राउटर को सेटअप करने वाले हो, इसके फीचर्स को यूज़ करने वाले हो, तो आपको कैसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है, कैसा सॉफ्टवेयर इंटरफेस आपको इन दोनों राउटर से देखने को मिलता है। तो TP-Link का जैसे मैंने पहले ही बताता था, अच्छा इंटरफेस है, काफ़ी लाइक कंट्रोल्ड इंटरफेस है, बट एक यूज़र फ्रेंडली इंटरफेस हमें Xiaomi का देखने को मिलता है। Xiaomi एक सॉफ्टवेयर कंपनी है, जैसे कि मैंने Mi 4a के राउटर के रिव्यू में बताया था, और उनका सॉफ्टवेयर इंटरफेस काफ़ी बढ़िया है। आप उसको यूज़ करोगे तो आपको ऐसा कुछ लगेगा नहीं कि कोई लर्निंग कर्व है, काफ़ी ईजी टू यूज़ है। जबकि TP-Link का राउटर में हल्का सा लर्निंग कर्व है, एक दो चीज़ें आप आगे पीछे देखोगे बट स्टिल आप समझ जाओगे कि राउटर का जो इंटरफेस है वो आपको कैसे देखने को मिलता है। इन दोनों ही राउटर को सेटअप करना काफ़ी आसान है और कुछ दो तीन स्टेप्स की मदद से आप इन दोनों ही राउटर को काफ़ी आसानी से सेटअप कर पाओगे। तो वहाँ पर एक तरह से मैं इन दोनों को इक्वली रखूंगा, क्योंकि एक हल्की सी एडवांटेज Xiaomi के राउटर को है कि उसका इंटरफेस हल्का सा यूजर फ्रेंडली ज़्यादा है। अब मेन बात कर लेते हैं कि राउटर आपने ले लिया तो आप इसको यूज़ करोगे तो आप इससे कितने डिवाइसेस कनेक्ट कर सकते हो, ये राउटर्स कितना लोड ले सकते हैं, साथ ही साथ इसका speed टेस्ट करते हैं और चेक करते हैं अलग-अलग फ्लोर्स पे कि ये राउटर्स कितनी speed देते हैं, जो कि मेन आपका फैक्टर है कि भी राउटर ले रहे हो तो आपको रेंज अच्छी मिले, आपको speed अच्छी मिले और आप कितने डिवाइसेस कनेक्ट कर सकते हो उसका भी पता लगे। तो स्टार्ट कर लेते हैं पहले वायर्ड कनेक्शन की। तो आप TP-Link में चार लैन के थ्रू कंप्यूटर कनेक्ट कर सकते हो, जबकि Xiaomi में केवल दो लैन के थ्रू कनेक्ट कर सकते हो, जो कि मैंने आपको वीडियो में स्टार्टिंग में बता ही दिया। अब बात कर लेते हैं वायरलेसली आप कितने कनेक्ट कर सकते हो। सो वायरलेसली लाइक मैंने टेस्ट किया था कुछ डिवाइसेस के साथ, लाइक पंद्रह डिवाइसेस की अगर दोनों ही कंपनीज बात करती है उतने लोड तो नहीं ले पाता, क्योंकि ये डिपेंड करता है आपके इंटरनेट कनेक्शन पे भी कि वो कितना स्टेबल आ रहा है, कितनी पिंग दे रहा है और कितने एमबीपीएस का कनेक्शन है। लाइक मेरे घर पे 300 सौ एमबीपीएस का कनेक्शन है और tp link ने 10 डिवाइसेस तक ठीक संभाल लिया था, मतलब नॉर्मल यूज़ के साथ, नॉट एच डी स्ट्रीमिंग या कुछ। एक दो आप टीवीज कनेक्ट कर लोगे, लाइक स्मार्ट होम से कनेक्ट करते हो तो वहाँ पर हो सकता है डिवाइस का नंबर कम हो जाए, बट एक नॉर्मल होम के लिए tp link ज़्यादा डिवाइस कनेक्ट करेगा एज कंपेयर टू Xiaomi का राउटर। तो डिवाइसेस कनेक्ट में tp link को प्लस पॉइंट जाता है, tp link काफ़ी मतलब कुछ डिवाइसेस ज़्यादा कनेक्ट कर लेता है एज कंपेयर टू Xiaomi का राउटर। अब स्टार्ट करते हैं speed टेस्ट से, जो कि मेन इंपॉर्टेंट फैक्टर है एक राउटर को लेने के लिए कि आपको स्पीड्स कितनी देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं राउटर के बिल्कुल पास खड़े होकर। वहां पर Xiaomi के राउटर से हमें 322 Mbps की डाउनलोड और 252 Mbps की अपलोड speed देखने को मिलती है, जबकि tp link C64 में 330 Mbps की डाउनलोड और 260 Mbps की अपलोड speed देखने को मिलती है। अब ट्राई करते हैं राउटर से थोड़ा सा दूर जाके, मतलब एक रूम दूर चले गए, जिसका मतलब कि ये कि राउटर और हमारे जो डिवाइस है जिसमें हम speed टेस्ट कर रहे हैं उसमें केवल एक वॉल का डिफरेंस है। वहां पर जाके जब हमने टेस्ट किया तो हमें तो हमें Xiaomi के राउटर में 327 Mbps की डाउनलोड और 167 Mbps की अपलोड speed देखने को मिली, जबकि tp link C64 में 256 Mbps की डाउनलोड और 222 Mbps की अपलोड speed देखने को मिली। अब क्या करते हैं, राउटर से एक फ्लोर ऊपर चले जाते हैं, जिसका मतलब कि ये कि राउटर और हमारे डिवाइस के बीच केवल एक सीलिंग का फर्क है और ceiling about nine to ten feets का जो डिफरेंस होता है उतना डिफरेंस आ गया हमारे राउटर और हमारे डिवाइस के बीच में। वहां पर जाकर जब हमने speed टेस्ट किया तो Xiaomi के राउटर ने हमें 16 Mbps की डाउनलोड और 43 Mbps की अपलोड speed दी, जबकि tp link C64 के राउटर ने हमें 47 Mbps की डाउनलोड और 32 Mbps की अपलोड speed दी। अब क्या करते हैं, राउटर से एक फ्लोर ऊपर गए थे, अब थोड़ा हॉरिजॉन्टल मूव कर जाते हैं, जिसकी जिसका मतलब कि कुछ वॉल्स और सीलिंग हमारे राउटर और डिवाइस के बीच में जो गैप है वो बन जाएगा। वहां पर जाकर जब हमने speed टेस्ट किया तो 20 Mbps की डाउनलोड और 43.5 Mbps की अपलोड speed हमें देखने को मिली Xiaomi के Mi 4a router से, और tp link C64 से हमें स्पीड्स देखने को मिली 47 Mbps download और 25 Mbps upload speeds. अब ये जो स्पीड्स थी ये ऑब्वियसली दोनों ही राउटर्स में 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पे थी, 5 गीगाहर्ट्ज़ पे नहीं थी, बट हमें tp link के राउटर से थोड़ी सी बेटर speed देखने को मिली एज कंपेयर टू Xiaomi का राउटर। बट ये स्पीड्स gigabit के स्टैंडर्ड से थोड़ी सी कम है, जैसे कि आप बाकी मेरी सारे वीडियोस में देखते होंगे, बट स्टिल प्राइस के अकॉर्डिंग ठीक चल रहा है। अब हम आगे चलते हैं और एक फ्लोर और ऊपर चले जाते हैं, तो राउटर, सीलिंग और थोड़ा नाइन टू टेन मिनट का गैप, सीलिंग, और अब हमारा डिवाइस है। वहाँ पर जब हमने speed टेस्ट किया तो Xiaomi के राउटर ने हमें speed दी 6.65 Mbps download और 19.9 अपलोड, जबकि tp link C64 ने हमें दी 8 Mbps download और 2 Mbps upload. तो ऊपर जाने के बाद दोनों ही राउटर्स ने बहुत ज़्यादा ही लाइक स्ट्रेच की है। तो इतना ऊपर जाने के बाद हम दोनों ही राउटर्स को काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेच करने वाले हैं। अब ऐसा करते हैं कि इतना ऊपर तो चले गए तो हॉरिजॉन्टल और मूव कर जाते हैं और काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस हमारा बढ़ जाएगा राउटर और डिवाइस के बीच में। लाइक राउटर यहाँ पे एक फ्लोर ऊपर गए, एक फ्लोर और ऊपर गए और वहाँ पे हॉरिजॉन्टल मूव कर गए, तो एक डायगोनल डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा हमारा राउटर और डिवाइस के बीच में बढ़ जाएगा। और वहाँ पर जाकर जब हमने speed टेस्ट किया तो दोनों ही राउटर जो है कनेक्ट होने से मना कर गए कि भाई इतनी range हम नहीं दे सकते, आप रहने ही दो।
ठीक है, हमने रहने दिया और वापसी आ गए और अब हम कंक्लूजन के साथ आपके सामने बैठे हैं। सो, बात कर लेते हैं ओवरऑल कि आपको कौन सा राउटर लेना चाहिए। अगर speed टेस्ट के अकॉर्डिंग देखें तो परफॉर्मेंस जो है tp link C sixty four की बेटर थी। क्यों? क्योंकि आपको 2.4 गीगाहर्ट्ज़ की रेंज मिली एक फ्लोर ऊपर जाने के बाद, बट speed जो है आपको tp link C sixty four में बेटर देखने को मिली। लाइक स्मार्ट स्विच दोनों में है, 2.4 गीगाहर्ट्ज़ और 5 गीगाहर्ट्ज़ में दोनों ऑटोमेटिकली स्विच कर सकते हैं, बट इसके साथ साथ हमें स्पीड्स अच्छी देखने को मिलती है tp link C sixty four में। tp link C sixty four में आपको ports भी ज़्यादा देखने को मिल जाते हैं और साथ ही साथ लाइट्स भी ज़्यादा देखने को मिल जाती है, जिसकी मदद से आपको यूजेबिलिटी में काफ़ी आसानी होती है। तो विनर हमारा tp link C sixty four ही है और दोनों का प्राइस जो है वेरी करता रहता है। मतलब tp link C sixty four का अभी प्राइस सिक्सटीन हंड्रेड सेवनटीन हंड्रेड के आसपास है और mi 4a का प्राइस ट्वेंटी टू हंड्रेड है। जब मैंने इसको परचेस किया था तो अमेजोन को कुछ सेल वगैरह डिस्काउंट वगैरह लगा के नाइनटीन हंड्रेड के आसपास पड़ा था और tp link C sixty four भी मुझे एटीन हंड्रेड के आसपास पड़ा था। तो इन दोनों में से आप कोई सा भी राउटर परचेज करो, दोनों के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। मैं Xiaomi का राउटर रिकमेंड नहीं करूंगा आपको लेने के लिए, आप tp link C sixty four की तरफ जाओ, वो इससे सस्ता है, वो इससे अच्छा है। बट अगर आप इस प्राइस पे जाना चाहते हो तो और भी बहुत सारे राउटर्स अवेलेबल है मार्केट में, जो कि tp link, D link और टेंडा और मर्क्यूसिस बहुत सारी कंपनीज के अवेलेबल है। तो सौ दो सौ ज़्यादा लगा के आप अच्छी रेंज और अच्छी यूजेबिलिटी और अच्छा राउटर पा सकते हो, जिसके लिए मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है, आप यहाँ पर जाकर चेकआउट कर सकते हो, जो मैंने लिंक डाल दिया है। और अगर आपको वीडियो पसंद आई, अगर आपको इस वीडियो से वैल्यू लगी तो हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है, और इस वीडियो को लाइक करना ना भूले। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a nice day.